Hello friends, welcome to Magnet Brains. This is Pankaj Rathore और मैं आप लोगों का Maths Olympiad का टीचर हूं। आप देख सकते हैं हमारी टीम जो है वो पीछे है, जो आप लोगों को olympiad में मदद करती है। Maths Olympiad हो, इंग्लिश olympiad हो, इंटरनेशनल जीके olympiad हो, साइंस olympiad हो, इन सभी में हम लोग जो है बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए, आप लोगों को बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करा रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि आप लोग भी मेहनत करें और आप लोग भी कामयाब हो। चलिए इसी मोटिवेशनल एक लाइन के साथ हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करेंगे, हम होंगे कामयाब। ओके, तो चलिए, हमने जो है लास्ट चैप्टर number systems पढ़ लिया था, वहां पर आप लोगों ने जो है DPQ की लिंक से DPQ के क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे और DPQ जो है उसका मैं यहां पर सॉल्यूशन वीडियो बना रहा हूं। सो DPQ for number system, इसका सॉल्यूशन वीडियो हम लोग यहां पर स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले जो है मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं, तो आप लोग प्लीज ध्यान से सुनिएगा कि Magnet Brains आप लोगों के लिए किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक, एनटीएससी हो, olympiad हो, स्टेट के इंग्लिश मीडियम या हिंदी मीडियम का कोर्स वाइज जो है या सब्जेक्ट वाइज जो है या इवन बुक वाइज जो वीडियोस हैं वो आप लोगों को 100% कंप्लीटली फ्री और बहुत ही अच्छा कंटेंट बेस्ट फैकल्टी द्वारा जो है आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ऐसा हम लोग कभी नहीं करते हैं कि आप लोग दो वीडियोस देखने के बाद या दो वीडियोस फ्री देखने के बाद हम आपसे सब्सक्रिप्शन की डिमांड करें, ऐसा Magnet Brains में नहीं होता है। आपको यहां पर कंप्लीट कोर्स जो है वो 100% फ्री मिलता है। तो आप लोग प्लीज पूरा का पूरा कंटेंट देखिए, फ्री में देखिए। बस हम आपसे क्या चाहते हैं, आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करते रहें। तो चलिए हम लोग सॉल्यूशन वीडियो स्टार्ट करते हैं हमारा number system का, DPQ का। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है कि the binary equivalent of the decimal number 502 is, मतलब हमारे पास 502 एक डेसिमल नंबर है जिसे मुझे बाइनरी में कन्वर्ट करना है, मतलब डेसिमल से बाइनरी। और आपको याद होगा कि डेसिमल से किसी भी दूसरी बेस में जाने के लिए हमें डिवाइड करना पड़ता था, और अगर हमें डेसिमल पर जाना होता था किसी दूसरी बेस से तो हम क्या करते थे, हम वहां मल्टीप्लिकेशन करते थे और जो भी उसकी प्लेस वैल्यू होती थी वो फाइंड आउट करके हम उनको ऐड कर देते थे। बट यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर हम डिवाइड करेंगे। सो 502 को मैंने 2 से डिवाइड किया, जैसे ही मैंने 2 से डिवाइड किया, 2 टू ज़ा 4, 1 10, 5 ज़ा और ये 1 ज़ा। मैंने देखा क्योंकि इवन नंबर था तो रिमाइंडर इज 0। अब 2 से डिवाइड किया, 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, 1 11, 2 5 ज़ा 10, रिमाइंडर इज 1। फिर 2 से डिवाइड किया, 2 6 ज़ा 12, 2 2 ज़ा 4, रिमाइंडर इज 1। फिर 2 से डिवाइड किया, 3 ज़ा 1 ज़ा, रिमाइंडर इज 0। फिर 2 से डिवाइड किया, 15 ज़ा 30 होता है, रिमाइंडर इज 1। फिर 2 से डिवाइड किया, 2 7 ज़ा 14, रिमाइंडर इज 1। फिर 2 से डिवाइड किया, 2 3 ज़ा 6, रिमाइंडर इज 1।
Then again to से डिवाइड किया, टू वन ज़ा टू और रिमाइंडर इज वन, और ये लास्ट वाला वन जो है अब टू से डिवाइड नहीं होगा तो ये भी क्या कहलाएगा, रिमाइंडर। मैं नीचे से ऊपर की तरफ लिखना चालू करूंगा तो आप ध्यान से देखिए हमें यहाँ पर क्या मिलने वाला है, वन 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 वन, तो one two three four five, पांच बार वन मिल गया, फिर जीरो मिल गया, फिर दो बार वन मिल गया और फिर जीरो मिल गया। अगर हम यहाँ पर ऑप्शन चेक करें तो ध्यान से देखिए हमें आंसर क्या मिल रहा है कि one two three four five, पांच बार one, then zero, then one one and then आपका जीरो। सो ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन का हमारा आंसर है। करना कुछ नहीं था, सिंपली जो नंबर है उसको टू से डिवाइड करते जाना है, हमें रिमाइंडर्स को यहाँ पर लिखते जाना है और फिर लास्ट में नीचे से ऊपर की तरफ जाना है और रिमाइंडर को लाइन से लिख देना है। आपको जो नंबर मिलेगा वही आपका जो है यहाँ पर आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the decimal equivalent of the binary number this. तो अभी हम लोगों ने डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट किया था, अब हमें बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करना है। और आप लोगों को पता है कि हम कैसे करते थे, हम यहाँ पर सबसे पहले बाइनरी नंबर लिखेंगे। जीरो कितनी बार है, one two three four five, one two three four five और ये वन। हम यहाँ नंबरिंग करते हैं zero one two three four five और ये सिक्स्थ वाले पोजीशन पे। तो ये जो वन है, वन इंटू क्या हो जाएगा, टू की पावर सिक्स प्लस बाकी क्योंकि सारे जीरोस हैं तो जीरो इंटू टू की power five plus zero into two की power four plus zero into two की पावर थ्री एंड सो ऑन, ये सारे क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। तो मैं अगर यहाँ पर नहीं भी लिखता हूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि सब जीरो मिलने वाला है। सिर्फ लास्ट वाला वन जो है वो आपको क्या देगा, वो आपको यहाँ पर कुछ वैल्यू दे देगा। लेकिन लास्ट वाला वन क्योंकि जीरो वाली पोजीशन पे है तो वो बेस की पावर कितना जाएगा, जीरो जाएगा। अब याद करिए टू की पावर फाइव थर्टी टू होता था, मैंने याद करने को कहा था टू की पावर फाइव को याद रखना था थर्टी टू, तो अगला वाला क्या हो जाता था सिक्सटी फोर। ये हो गया आपका सिक्सटी फोर प्लस बाकी सारे जीरो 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 आएंगे और लास्ट में आपको क्या मिलेगा वन इंटू टू की पावर जीरो मतलब one, one into one is one. So आपको यहाँ पर क्या मिल गया, ये मिल गया आपको sixty five. So the decimal equivalent to the binary number one double zero double zero single zero one is what, sixty five. ठीक है, सो ये पॉइंट हमें याद रखना है कि हमें करना क्या है, हमें मल्टीप्लाई करते जाना है बेस से, और बेस की पावर क्या रहेगी कि ये जो डिजिट्स जिस भी पोजीशन पे रखी हुई है, वी स्टार्ट विथ जीरो, हम काउंटिंग को जीरो से स्टार्ट करते हैं और जो भी यहाँ पर वैल्यू होती है, मतलब पोजीशन होती है या प्लेस वैल्यू होती है, हम उस प्लेस के अकॉर्डिंगली क्या कर लेते हैं, हम टू की पावर लेके उस डिजिट की प्लेस वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं। और ये प्लेस वैल्यू जो है वो हमें यहाँ पर सिक्सटी फोर और लास्ट वाले की वन और टोटल किया तो सिक्सटी फाइव यहाँ पर मिल गई है।
चलिए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the septenary equivalent of the decimal number 532 is. So again ये डेसिमल number system में हमें नंबर गिवन है 532। 532 का बेस 10 दिया हुआ है, जिसको मुझे कन्वर्ट करना है बेस 7 में, क्योंकि सेप्टेनरी क्या होता था, बेस 7 में कन्वर्ट करना। सो, बहुत ही आसान है हमें, क्योंकि डेसिमल से किसी दूसरे बेस पर जाना है तो हम क्या करेंगे, हम तो डिवाइड करने वाले हैं। जैसे ही डिवाइड करते हैं तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन हो गया, फोर बचा फोर्टी टू हो गया, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू होता है तो रिमाइंडर जो है वो आ गया जीरो। फिर सेवन से डिवाइड किया, सेवन वन ज़ा सेवन, ये हो गया जीरो ज़ा, रिमाइंडर आ गया आपका सिक्स। फिर सेवन से डिवाइड किया, सेवन वन ज़ा सेवन और ये आपका आ गया रिमाइंडर थ्री। आप ध्यान से देखिए कि आपको जो नंबर मिलने वाला है वो क्या मिलने वाला है, one three six zero, one three six zero. So 1360 base 7 is my answer, which is equivalent to what 532 base 10। और हमें क्या करना था, सेप्टिनरी मतलब बेस 7 में ही कन्वर्ट करना था। जब भी डेसिमल से किसी दूसरे बेस में कन्वर्ट करते हैं तो हम क्या करते हैं, यहां पर हम डिवीजन करते हैं। और जब हमें दूसरी बेस से डेसिमल में वापस आना होता है तो हमने क्या बोला था, हम वहां पर पोजीशन पता करते हैं और फिर बेस की पावर लेके उन डिजिट को मल्टीप्लाई करके और उनको ऐड कर देते हैं तो हमें आंसर मिल जाता है। सो डिवीजन एंड मल्टीप्लिकेशन ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखिए, द डुओडेसिमल, डुओडेसिमल मतलब बेस क्या लेनी है, बेस आपको 12 लेनी है। Equivalent of the decimal number मतलब आपको ये जो नंबर दिया हुआ है 1463, ये आपको बेस 10 में दिया हुआ है, हमें कन्वर्ट करना है बेस 12 में। तो ध्यान से देखिए, जब भी हम डेसिमल से किसी दूसरे बेस में जाते हैं तो हम क्या करते हैं, हम डिवीजन ही करते हैं। सो 1463 को 12 से डिवाइड करेंगे, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, टू ट्वेंटी सिक्स, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ पर टू बचा ट्वेंटी थ्री हो गया, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व हो गया, तो आपको यहाँ पर रिमाइंडर कितना मिल गया, रिमाइंडर मिल गया 11। नेक्स्ट यहाँ पर ध्यान से देखिए कि मैंने 12 से फिर डिवाइड किया, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ये जीरो हो गया, आपको रिमाइंडर मिल गया 1। अब 10 क्योंकि 12 से डिवाइड नहीं होगा तो this is also my remainder. ध्यान से देखिए मेरा जो आंसर आएगा वो आएगा 10, 1 और 11। मुझे पता है कि यहाँ पर 0 से लेके जो है वो आपका 9 तक डिजिट होता है, अगला वाला जो 10 होता है वो ए के बराबर होता है और जो आपका 11 होता है वो बी के बराबर होता है। क्योंकि ये बेस 12 है तो हम मैक्सिमम कितने डिजिट तक जा सकते हैं, हम यहाँ इससे एक कम मतलब हम 11 तक जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो 10 है उसकी वैल्यू कितनी हो गई, उसकी वैल्यू ए है, 11 जो है उसकी वैल्यू बी है। तो आपको जो आंसर मिलने वाला है वो क्या मिलेगा, दैट इज ए वन और बी। और अगर हम ऑप्शन चेक करें तो ए वन और बी जो है मुझे ऑप्शन सी में दिख रहा है और आप देख सकते हैं this is my answer. So 1463 को अगर मैं डुअल डेसिमल में कन्वर्ट करता हूं तो वो जो है आपका 1463 ए वन बी के बराबर होता है।
मैंने 10 को ए से और 11 को बी से रिप्लेस कर दिया है। ये पॉइंट हमें याद रखना है और ये पॉइंट हमें जनरली दो बेस सिस्टम में याद रखना है, डुअल डेसिमल में और हेक्साडेसिमल में। हेक्साडेसिमल में क्या होता था, ए बी सी डी से लेके एफ तक जाता था और डुअल डेसिमल में ए और बी तक हमारा यहां पर जाता है अल्फाबेट। नेक्स्ट है the largest three digit septenary number is. तो लार्जेस्ट डिजिट नंबर हम कैसे पता लगाते हैं? अगर हम अपने डेसिमल number system की बात करें, हमारे डेसिमल number system का जो बेस होता है वो होता है 10। जब बेस 10 होता है तो इससे एक डिजिट कम, मतलब हमारी जो लार्जेस्ट डिजिट होती है वो इससे एक कम होती है और वो कितनी होती है, वो 9 होती है। जब भी हमें largest three digit number decimal number system में चाहिए होता है तो हम क्या बोलते हैं, ट्रिपल नाइन, क्योंकि अब इसके बाद जैसे ये नंबर 1 से इंक्रीज होगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका एक डिजिट और बढ़ जाएगा क्योंकि कैरी ओवर होके वहां पहुंच जाएगा, क्योंकि 9 आपकी लार्जेस्ट डिजिट है, इसके ऊपर आप डिजिट नहीं ले जा सकते। तो जो भी लार्जेस्ट डिजिट होती है अगर मैं उसको इकट्ठा लिखता हूं तो वही आपको क्या बताता है, लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर या लार्जेस्ट फोर डिजिट नंबर। मतलब डेसिमल में आपने क्या किया, उससे एक कम जो है वो वैल्यू, मतलब क्योंकि आपकी लार्जेस्ट डिजिट जो है वो 9 है तो आपने यहां पर क्या किया, लार्जेस्ट डिजिट को यूज करके आपने नंबर फॉर्म किया। सो, वैसे ही लॉजिक लगाएंगे कि भैया सेप्टेनरी number system है तो ये 0 1 एंड सो ऑन कहां तक जाता है, ये 6 तक जाता है। तो आपका जो लार्जेस्ट डिजिट है वो क्या होता है यहाँ पर, वो आपका लार्जेस्ट डिजिट जो है वो आपका 6 होता है। सो थ्री डिजिट नंबर बनाना है तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, वो ट्रिपल सिक्स हो जाएगा, क्योंकि जैसे ही 1 इसमें आप ऐड करोगे तो ये जो है कैरी ओवर लेना चालू कर देगा, क्योंकि इसमें लार्जेस्ट डिजिट जो है हम 6 यूज करते हैं सेप्टेनरी सिस्टम में। सो अगेन डेसिमल से हमने लॉजिक निकाला, सेम लॉजिक जो है हमने दूसरे बेस पर भी लगा दिया। इस तरीके से जो है हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the octal equivalent of the decimal number 239 is. So हमें क्या करना है, हमारे पास डेसिमल नंबर है 239, इसको ऑक्टल में कन्वर्ट करना है। तो ऑक्टल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ध्यान से देखिए, 239 है, बेस 10 है, इसको मुझे ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, मतलब डेसिमल को किसी दूसरे बेस पे लेके जाना है। तो सिंपल सी चीज़ है कि मैं इसको डिवाइड कर दूंगा। किससे डिवाइड करूंगा, 8 से डिवाइड करूंगा। एट टू ज़ा सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन होता है तो यहाँ पर सेवन बचा, सेवेंटी नाइन हो गया। एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू होता है, सेवेंटी टू होता है तो अब मेरे पास कितना बचा यहाँ पर, सेवन बच गया। फिर 8 से डिवाइड किया, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, ट्वेंटी फोर होता है तो रिमाइंडर 5 बच गया। थ्री एट से डिवाइड नहीं होगा तो ये भी मेरा रिमाइंडर कहलाएगा। सो मैंने यहाँ से रीड करना चालू किया 357, मैंने यहाँ पे लिख दिया 357। ऑप्शन में जाके देखते हैं 357 जो है वो आपको डी ऑप्शन में यहाँ पर दिख रहा है। That means हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी 357।
चलिए नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The decimal equivalent of the hexadecimal number A E B, मतलब हमारे पास अब उल्टा ए ई बी दिया हुआ है जो कि है बेस 16 में, और इसको कन्वर्ट करना है हमें किसमें, हमें बेस 10 में कन्वर्ट करना है। तो जब किसी दूसरी हम बेस सिस्टम से डेसिमल number system पे जाते हैं तो हम क्या करते हैं, हमारा काम हम सबसे पहले यहाँ पर नंबरिंग करते हैं। This is my zero position, this is my one position and this is my second position. तो जब मैं इसको कन्वर्ट करूंगा तो मैं ए लिखूंगा, ए की जो प्लेस वैल्यू है वो बेस क्योंकि 16 है तो 16 की पावर क्या आ जाएगा, 16 स्क्वायर हो जाएगा, plus E into again base और पावर क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा। नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा, नेक्स्ट है आपका बी और आपका बेस क्योंकि 16 है पावर हो जाएगा 0। यस, ए का वैल्यू क्योंकि हेक्साडेसिमल की अगर हम बात करें तो 10, 11, 12, 13, 14 और 15, ये मेरा ए होता है, ये बी, सी, डी, ई और एफ। सबसे पहले ए की वैल्यू हमें देखनी है तो ए की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, 10 दी हुई है। 16 का स्क्वायर होता है 256। ई ध्यान से देखिए क्या होता है, ई आपका होता है 14, तो 14 इंटू क्या हो गया 16, प्लस जो बी होता है वो आपका होता है 11 और 11 इंटू क्या हो गया 16 की बार 0 इज 1। 2560, 2560 प्लस 14 इंटू 16 करना है, ध्यान से देखिए 14 into 16, 6 4 24, carry over 2, 6 और 4 10, 10 और 2 12, कैरी ओवर 1, 1 और 1, ये हो गया आपका 2, 2 2 4, 224 प्लस 11। यहाँ पर हम ऐड करेंगे, ध्यान से देखिए मैं 2 2 4 को और 11 को ऐड कर देता हूँ। This is my 5 6 3 9 5 2 7 and this is my 2। So आपको जो आंसर मिल गया 2795, वो आपका क्या है, बेस 10 में वैल्यू है जो ए ई बी के बराबर है। सो 2795, 2795 आप देख सकते हैं ऑप्शन बी पे गिवन है, और ए ई बी जो हेक्साडेसिमल में गिवन था उसकी वैल्यू जो है वो आपकी डेसिमल में 2795 के बराबर है। ठीक है, सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से हेक्साडेसिमल में हम अल्फाबेट्स की वैल्यू को पुट करते हैं। और सबसे पहले पहला जो काम होता है उनकी प्लेस वैल्यू निकालना, जो कि हम यहाँ से लिख देते हैं, और फिर हम रिप्लेस करते हैं जो भी अल्फाबेट्स यहाँ पर गिवन है। नेक्स्ट आंसर देखिए, a decimal number when represented in the binary system has its last 3 digit is 0। मतलब अगर मैंने किसी डेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट किया तो उनका कहना है कि लास्ट की 3 डिजिट तो है 0, मतलब नंबर इस फॉर्म में भी हो सकता है, नंबर इस फॉर्म में भी हो सकता है एंड सो ऑन, मतलब लास्ट में 3 जीरोस चाहिए। The number in decimal system can be, तो ऑप्शंस है हमारे पास कि इनमें से कौन सा नंबर हो सकता है। तो सबसे मेन जो सबसे छोटा नंबर है वो क्या पॉसिबल है कि 3 जीरो के बाद एक वन आ जाए। This is the smallest number जिसमें लास्ट में 3 जीरोस हैं। तो सबसे पहले मैं इसको कन्वर्ट करूंगा तो ये हो गई 0 वाली प्लेस, दिस इज 1 वाली प्लेस, दिस इज 2 वाली प्लेस, दिस इज 3 वाली प्लेस। सो 1 इंटू 2 की पावर 3 और बाकी सारे क्या हो जाएंगे, सारे 0 हो जाएंगे। ठीक है, सो 2 की पावर 3 कितना होता है, 8 होता है। सो पॉसिबल मुझे स्मॉलेस्ट में ही पता लग गया कि आंसर क्या होगा, एट होगा। बट अगर मैं ध्यान से देखिए कि इसके बाद एक और वन लगा देता हूं तो एक और वन लगाने से क्या होगा, ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। तो यहाँ पर क्या मिलने वाला है, टू की पावर फोर, मतलब वन इंटू टू की power four plus one into two की पावर थ्री। ये हो गया आपका सिक्सटीन, दिस इज एट, ये आपको कितना दे रहा है, ट्वेंटी फोर। मतलब अगर आप ध्यान से देखें कि आपके पास एट है, देन सिक्सटीन है, देन आपके पास क्या आएगा, टू की पावर फाइव मतलब थर्टी टू आएगा। तो आप जितने वन आगे बढ़ाते जाएंगे तो होगा क्या आपका कि सबसे छोटे वाले में एट आया, एक और वन बढ़ाया तो आपका टू की पावर फोर मतलब सिक्सटीन ऐड हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं ट्वेंटी फोर आ गया। अगले में क्या हो जाएगा, एट सिक्सटीन और एक और टू बढ़ाएंगे तो टू की पावर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपका फाइव आ जाएगा, मतलब आप थर्टी टू ऐड कर देंगे। और क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा और अगला वाला क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं sixty four into thirty two ninety six होता है, नाइन्टी सिक्स में ही अगर आप एट या सिक्सटीन जोड़ेंगे तो हंड्रेड से ऊपर चला जाएगा। So this is not possible. Smallest हमारे पास एट है, दिस इज नॉट पॉसिबल. और सेकंड वाला हमारा ट्वेंटी फोर आया तो this is also not possible. Answer हमारा क्या है, एट ही आंसर आएगा। और आप देख सकते हैं D is my correct answer. हमने पहले ही निकाल लिया था, लेकिन सिर्फ हम चेक करना चाह रहे थे और लॉजिक डेवलप करना चाह रहे थे कि और अगर मुझे इस टाइप से अगर कभी लंबा क्वेश्चन आ गया तो मैं इस तरीके से जो है वैल्यूज फाइंड आउट कर सकता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in the duodecimal system, duodecimal system जो है उसमें न्यूमेरिकल वैल्यू ए की क्या होगी। एग्जाम में इस टाइप से क्वेश्चन आ जाता है। सो डुओडेसिमल सिस्टम अगर मुझे पता होगा बेस ट्वेल्व होती है तो जीरो के बाद जीरो से लेके नाइन तक, नाइन के बाद आपका टेन इलेवन लेते हैं हम लोग, और टेन की वैल्यू जो होती है वो आपकी क्या होती है, वो ए होती है, क्योंकि zero one two and so on till nine तक, फिर उसके बाद टेन और उसके बाद इलेवन। ये जो टेन होता है ये ए के बराबर होता है, इलेवन जो होता है वो बी के बराबर होता है। सो यहाँ पर मैं क्या बोल दूंगा कि जो ए होता है यहाँ पर उसकी वैल्यू टेन होती है। सीधा सीधा इस क्वेश्चन का मैं यहाँ पर फैक्चुअल आंसर दे सकता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। Show that the binary number this is equal to three five two two one base eight and three A nine one base sixteen. So मैंने आप लोग को ये रूल सिखाया हुआ था कि कैसे हम बाइनरी को ऑक्टल में और सीधे बाइनरी को हम हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। सो, हम यहां पर दोनों काम करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम हमारे पास ये जो नंबर लिखा हुआ है हम इसको यहां पर थ्री थ्री के पेयर में ब्रेक कर देंगे, थ्री थ्री के पेयर में ब्रेक कर देंगे। और जैसे ही मैंने थ्री थ्री के पेयर में ब्रेक किया तो मेरे पास यहाँ पर एक एक्स्ट्रा मतलब एक कम पड़ गया डिजिट, तो मैंने यहाँ पर जीरो लगा दिया। ठीक है, दैट मीन्स मेरे पास यहाँ पर जीरो वन वन है। अगला जो है आप देखेंगे कि वन जीरो वन है, फिर आपके पास क्या है जीरो वन जीरो है, फिर जीरो वन जीरो है, देन जीरो जीरो वन है। यह आपका बे यहाँ पर बेस टू दिया हुआ है, मैंने तीन तीन की क्लबिंग कर दी है। क्लबिंग करने के बाद आपको करना क्या है कि इनको कन्वर्ट करके लिखते चले जाना है डेसिमल में। जैसे आप इनको कन्वर्ट करके लिखते चले जाएंगे आपको जो है यहाँ पर बेस एट मतलब ऑक्टल में आपको यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। तो ध्यान से देखिए, कि ये आपको हमेशा, देखिए यहाँ पर आप थोड़ा फास्ट चलेंगे अपन लोग एग्जाम में इस तरीके से काम करना है कि जब भी तीन डिजिट डेसिमल में गिवन होती है, मान लीजिए for an example one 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 given है, तो ये आपको टू की पावर जीरो देता है, ये टू की पावर वन देता है, ये टू की पावर टू देता है। मतलब आपको पहले वाले को वन से मल्टीप्लाई करना है, अगले वाले को टू से और अगले वाले को फोर से और उसके बाद एट से। भाई हेक्साडेसिमल पे जाएंगे तो लास्ट क्या हो जाएगा, एट से मल्टीप्लाई करना है। थर्ड वाले को फोर से मल्टीप्लाई करना है, सेकंड वाले को वन टू से मल्टीप्लाई करना है और लास्ट वाले को वन से मल्टीप्लाई करना है। इतना बस हमको याद रखना है, ठीक है। सो यहाँ पर ध्यान से देखिए, वन से मल्टीप्लाई हुआ वन हो गया, ये ये टू से मल्टीप्लाई किया टू हो गया, ये जीरो रहा, टू प्लस वन ये कितना आ गया आपका, थ्री आ गया। ये वन है, ये फोर है, four plus one is five. Yes, ये जीरो है, ये जीरो है, तो ये आपका क्या है, ये आपका टू है। यहां पर भी आपको क्या मिल रहा है, टू मिल रहा है। यहां पर आपको क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है। So three five two two one सीधा आंसर मिल गया। देखिए बेस एट, ये आपका फाइनली यहां पर आंसर हो जाएगा। इस रूल को यूज करा है मैंने कि भाई लास्ट डिजिट जो है वो आपको क्या देती है, वो आपको वन से मल्टीप्लाई करना है। वन को वन से मल्टीप्लाई करोगे आंसर वन ही आएगा, जीरो से करोगे तो जीरो आएगा। सेकंड वाली डिजिट को, सेकंड लास्ट को अगर आप टू से मल्टीप्लाई करोगे, टू की पावर वन से, तो टू मिलेगा, जीरो। यहां पर अगर वन की जगह जीरो होता तो आपको आंसर जीरो मिलता। लेकिन हमको क्या दिख रहा है, हमें वन से मल्टीप्लाई करना है, टू से मल्टीप्लाई करना है और तीसरे वाले को फोर से करना है और चौथे वाले को एट से करना है। अगर यहां पर वन है तो आपको यही आंसर मिलना है, वन टू फोर या एट। और अगर यहां जीरो है तो जीरो मल्टीप्लाई होकर उसको जीरो बना देगा, बस इतना याद रखना है। सो वन टू फोर और एट, इस पॉइंट को हमें याद रखना है। अब हम इसको हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट. चलिए अब इसका जो इस क्वेश्चन का हमारा जो नेक्स्ट वाला पार्ट है हम उसको देख लेते हैं कि अब मुझे बेस 16 में कन्वर्ट करना है, मतलब हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। हेक्साडेसिमल में मैंने आपको क्या बताया था कि हमें चार चार के पेयर बनाने हैं, चार चार के पेयर बनाने हैं, तो मैंने ये चार चार के पेयर बनाए। ध्यान से देखिए, this is my four, this is my four, this is my one two three four. अभी दो बच गए हैं तो मुझे यहाँ पर दो जीरोस लगाने पड़ेंगे। तो मैंने क्या किया, मेरा पहला वाला ग्रुप जो है वो जीरो जीरो वन वन बन गया, ये हो गया मेरा बेस टू। अगला वाला क्या बन गया ग्रुप, वन जीरो वन जीरो बन गया बेस टू। अगला वाला क्या बन गया, वन जीरो जीरो वन बन गया बेस टू। और लास्ट वाला क्या बन गया, जीरो जीरो वन बन गया बेस टू। इनको मुझे कन्वर्ट करना है अपने डेसिमल में। जैसे ही मैं कन्वर्ट करूंगा तो आपको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, हेक्साडेसिमल में ये नंबर आपको मिल जाएगा। मैंने जैसा कि आपको बताया कि जब भी डेसिमल में फोर आपके डिजिट्स अवेलेबल हैं, फोर डिजिट्स में ले रहा हूँ, डेसिमल नहीं सॉरी बाइनरी में फोर डिजिट ले रहा हूँ, तो इसका जो प्लेस वैल्यू होता है टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू और टू की पावर थ्री, मतलब चौथे वाले को एट से मल्टीप्लाई करना है, तीसरे को आपको चार फोर से, इसको टू से और इसको वन से। बस ये पॉइंट आप याद रखिएगा कि हमको इस चीज से मल्टीप्लाई करना है। सो ध्यान से देखिए, इसको मैंने पहली वाली डिजिट है इसको वन से मल्टीप्लाई किया, इसको टू से मल्टीप्लाई किया, तो टू प्लस वन आपको क्या दे देगा, थ्री। यहाँ पर आते हैं वापस, यहाँ पर अगर आप देखें तो ये हो जाएगा एट, ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा टू, तो एट और टू आपका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन।
नेक्स्ट पे आ जाते हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा, eight plus zero plus zero plus one, तो eight plus one is nine, zero zero zero, आखिरी में क्या हो गया वन। टेन का मतलब क्या होता है, टेन का मतलब होता है ए, तो ये हो जाएगा थ्री ए नाइन वन और ये काय में चला जाएगा बेस सिक्सटीन में। आप समझ पा रहे होंगे कितना आसान है बाइनरी से सीधा ऑक्टल या सीधे हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना। मैंने आपको ये जो रूल बताया है इस रूल को याद रखिएगा कि किस प्लेस की डिजिट को आप कैसे मल्टीप्लाई करेंगे और सीधा सीधा आपको आंसर मिल जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि ये आपको सिर्फ इस एग्जाम में नहीं, आपको फर्दर और भी जब आप एग्जाम दोगे इन फ्यूचर आपको हर जगह काम आएगा। मैं आपको जो चैप्टर्स करा रहा हूं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके मैथ्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और फ्यूचर में जब भी आप किसी एग्जाम को देंगे उसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैं हर चीजें कवर अप करा रहा हूं। ऐसा कुछ भी चीज नहीं है जो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, ठीक है। तो आप लोग यहां से परफेक्ट होकर ही निकलेंगे अगर आप ये पूरी प्लेलिस्ट देख लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाला हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। Find the hexadecimal equivalent of the number this. मतलब देखिए अब हमें बाइनरी नंबर नहीं दिया कि बाइनरी से आपको कन्वर्ट करना है हेक्साडेसिमल में। अब हमको क्या करना है, हमको कन्वर्ट करना है इस ऑक्टल को हेक्साडेसिमल में, ठीक है। तो दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है कि भाई ये जो मेरे पास नंबर है one seven four three five six, इसको मैं कन्वर्ट कर दूं पहले डेसिमल में, फिर डेसिमल को मैं कन्वर्ट कर दूं हेक्साडेसिमल में। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका जो है, हम वही तरीका यूज करने वाले हैं क्योंकि हम अभी वही सीख रहे हैं कि भाई बाइनरी से जब हमने ऑक्टल कन्वर्ट करना सीखा था तो हम ऑक्टल को बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे और बाइनरी को फिर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो हम ये वाला मेथड यूज करने वाले हैं कि हमारे पास जो बेस एट है हम उसको बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे और फिर बाइनरी को हमें पता है कि कैसे हम हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करते हैं, जो कि अभी हमने लास्ट ही देखा था। तो चलिए ध्यान से देखिए हमें यहां पर क्या नंबर दिया हुआ है, one seven four three five six. ध्यान से देखिएगा, इस वन को मैं बाइनरी में कन्वर्ट करूंगा, इस सेवन को बाइनरी में कन्वर्ट करूंगा और मुझे तीन तीन डिजिट लिखनी है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। आपको कितनी डिजिट लिखनी है, थ्री थ्री डिजिट लिखनी है, बिना थ्री डिजिट लिखे काम नहीं होगा। चलिए ध्यान से देखिए, जब मैं वन की बात करता हूं तो वन जो होता है वो लास्ट वाले से ही मिलता है, मतलब zero zero one, zero zero one. Seven की जब मैं बात करता हूं तो सेवन क्या होगा, four plus two plus one, क्योंकि मेरे पास देखिए वन नंबर है, मेरे पास टू नंबर है, मेरे पास फोर नंबर है, मेरे पास एट नंबर है। लेकिन यहां पर जो अगर आप देखेंगे कि ये आपका ऑक्टल है, ऑक्टल है तो एट की बात यहां पर होगी नहीं, क्योंकि आपका यहां पर थ्री डिजिट बाइनरी नंबर से आपको क्या करना है, ये नंबर्स फॉर्म करने हैं। तो सेवन बनाने के लिए आप ध्यान से देखिए four plus two plus one आपको सेवन ऐसे ही मिलेगा, मतलब आपको वन वन और वन यहां पर इस तरीके से नंबर मिल जाएगा।
फोर की बात करें तो देखिए सिर्फ फोर है, बाकी को जीरो रखना है, मतलब वन जीरो जीरो ये आपको यहां से मिलने वाला है। थ्री मिलना है तो टू प्लस वन से थ्री मिलेगा। देखिए सब्ट्रैक्शन नहीं होता है, यहां पर एडिशन ही होता है। टू प्लस वन से आपको थ्री मिलेगा, टू प्लस वन से थ्री मिलेगा तो क्या हो जाएगा ये जीरो वन वन। नेक्स्ट ध्यान से देखिए फाइव बनाना है तो फोर प्लस वन फाइव होता है, बीच वाले को जीरो करना है तो वन जीरो वन, और लास्ट वाला सिक्स है तो फोर प्लस टू सिक्स होता है, वन को हमें नहीं रखना है, मतलब इसको लास्ट वाले को जीरो रखेंगे तो वन वन जीरो। समझ पा रहे होंगे, ध्यान से फिर से देख लीजिए, यहाँ सिंपली वन रखना था तो वन रखने के लिए हमें सिर्फ ये चाहिए, बाकी जीरो तो जीरो जीरो वन। सेवन रखना है तो तीनों का सम जो होगा वो आपको सेवन मिलता है, तो हमें तीनों को वन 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 रखना पड़ेगा, तभी ये वन फोर से मल्टीप्लाई होगा, ये टू से होगा और ये वन से होगा, आपको सम जो है वो सेवन दे देगा। वन जीरो जीरो मतलब यहाँ फोर है, फोर को ध्यान से देखिए, आपको एक ही जगह डायरेक्टली फोर दिख रहा है, मतलब बाकी में आपको क्या करना है, सीधा जीरो ले लेना है, क्योंकि जीरो से टू मल्टीप्लाई होकर जीरो देगा, जीरो से वन मल्टीप्लाई होकर जीरो देगा, इसलिए हमने फोर वाली लोकेशन पर सिर्फ वन लिखा है। और थ्री पे भी आप देख सकते हैं कि टू प्लस वन थ्री होता है, तो मैंने वन और वन यहां लिखा है और फोर वाले को जीरो कर दिया है। फाइव आपको फोर प्लस वन से मिलता है, फोर प्लस वन से मिलता है, तो बीच वाले को हमने जीरो कर दिया है। और लास्ट सिक्स जो है वो आपको पहला ये फोर और टू से आपको सिक्स मिलता है, तो आपने लास्ट वाले को जीरो कर दिया है। तो यहां से मुझे क्या मिल गया, यहां से मुझे मिल गया है हमारा बाइनरी नंबर जो कि इक्विवेलेंट है इसके बराबर। आप देख सकते हैं क्या मिला है मुझे, जीरो जीरो वन, हम जीरो हटा भी सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वन वन वन, तीन बार वन है, फिर वन डबल जीरो है, उसके बाद जीरो वन वन है, उसके बाद वन जीरो वन है और उसके बाद वन वन जीरो है। So this is my binary number which is equivalent to what this octal number. अब हमारा काम क्या है, अब हमें इस नंबर को हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है, और हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं यहां पर चार चार के ग्रुप बनाऊंगा। जब चार चार के ग्रुप बनाऊंगा तो ध्यान से देखिए यहां पर क्या हो जाएगा, ये हो गया मेरा फोर डिजिट्स, फिर क्या हो गया मेरा फोर डिजिट्स, फिर क्या हो गया मेरा फोर डिजिट्स, उसके बाद अगेन मेरी फोर डिजिट, इन जीरो की मुझे कोई जरूरत नहीं है, मैंने हटा दिया। अगर यहां वन होता तो मैं अगेन एक और फोर का ग्रुप बनाता। सो यहां पर मैं इसको हटा देता हूं क्योंकि ये हमारा काम यहां पर हो चुका है। तो मेरा काम है अब जो है इन बाइनरी को कन्वर्ट करना, किसमें मुझे कन्वर्ट करना है, इनको हेक्सा में। सो याद करिए कि अगर मेरे पास फोर डिजिट नंबर होता है तो ये वन, ये टू, ये फोर और ये एट, इससे हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। अगर वन से मल्टीप्लाई होगा तो आपको वैल्यू देगा, जैसे कि यहाँ पर नंबर है फोर टाइम्स वन बेस टू, अगला है आपके पास one triple zero base two, अगला नंबर है आपके पास triple one zero base two और नेक्स्ट है आपके पास triple one zero base two. आपको इनको कन्वर्ट करना है और आपको क्या मिल जाएगा, ये हेक्साडेसिमल में मिल जाएगा, क्योंकि मैंने चार चार डिजिट को क्या किया है, क्लब किया है और मुझे इसको हेक्साडेसिमल में ही कन्वर्ट करना है। ध्यान से देखिए यहां पर सभी वन है, मतलब सभी नंबर ऐड करने पड़ेंगे। Eight four twelve, twelve plus two fourteen plus one is fifteen, Next number one triple zero, सिर्फ ये वाला नंबर है हमारे पास, बाकी जीरो है, मतलब यह हो जाएगा सीधा सीधा एट। नेक्स्ट वाला ये तीनों है, सिर्फ लास्ट वाला zero, eight four twelve plus two is fourteen, बस आखिरी वाला नहीं था तो ये हो गया फोर्टीन। लास्ट वाला भी सेम है आपका, क्या हो जाएगा फोर्टीन। आपको पता है कि हमारा जो है ए की वैल्यू टेन होती है, बी की वैल्यू इलेवन होती है, सी की वैल्यू ट्वेल्व होती है, डी की वैल्यू थर्टीन होती है, ई की वैल्यू फोर्टीन होती है और लास्ट डिजिट जो होती है वो एफ होती है, दैट इज फिफ्टीन। सो ये आपका आ गया एफ, ये आ गया आपका एट, फोर्टीन जो है उसको मैं रिप्लेस कर सकता हूं ई से और ये भी हो गया आपका ई। सो अगर मैं इसकी हेक्साडेसिमल वैल्यू की बात करूंगा तो ये आपको एफ दे रहा है, ये आपको एट दे रहा है, ये आपको जो है ई दे रहा है और अगेन जो है वो ई दे रहा है। So this number is hexadecimal number base sixteen, जो कि किसके बराबर है, इस ऑक्टल के बराबर है, क्योंकि ये ऑक्टल नंबर जो है इस बाइनरी के बराबर है और ये बाइनरी नंबर जो है वो इस हेक्साडेसिमल के बराबर है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि ग्रुपिंग करना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्रुपिंग करके आप ऑक्टल को बाइनरी में या बाइनरी को ऑक्टल में या बाइनरी से हेक्सा में या हेक्सा से बाइनरी में बहुत ही आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं। Very important, take the screenshot क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये, है ना। मैंने ऑक्टल वाला इसके पहले कराया था और ये आपका हो गया हेक्साडेसिमल में conversion. Next, very important, show that this 121 is a perfect square in any base greater than 2, क्योंकि 2 से बड़ा इसलिए बेस लिया क्योंकि हमने यहाँ पे 2 यूज किया हुआ है, मतलब base 3, base 4, base 5 and so on सब चल जाएगा। सो, उनका कहना क्या है कि अगर ये नंबर है 121 और एनी बेस, तो बेस क्लियर नहीं है तो हम ले लेते हैं बेस, मान लीजिए फॉर एन एग्जांपल मैंने ले लिया एन बेस है इसकी 121 की, और इसको ये प्रूफ करना है कि एन की वैल्यू कुछ भी हो ये 121 आपका परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा ही होगा। मतलब अगर मैंने इस नंबर को स्क्वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया तो ये कहलाएगा कि ये आपका क्या है, ये आपका एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। सो ध्यान से देखिए 121 बेस एन, तो हम लोग क्या करते थे, ये जीरो वाली प्लेस, दिस इज वन वाली प्लेस, दिस इज टू वाली प्लेस। सो वन इंटू जो भी बेस होती थी, बेस की पावर हम ले लेते थे, ये जो लिखा हुआ है, ठीक है, प्लस टू जो लिखा हुआ है उसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी, जो बेस है उसकी पावर वन, लास्ट में जो वन लिखा हुआ है उसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी, एन की पावर जीरो। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं ये क्या आ गया, N square plus two N plus आपका ये हो जाएगा वन, क्योंकि एन की पावर जीरो इज वन। ध्यान से देखिए, क्या मैं इसको ये बोल सकता हूं कि ये कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है कि A square plus two A B plus b square, a की वैल्यू जो है वो n है और b की वैल्यू जो है वो वन है। जैसे ही मैं पुट करता हूं तो ये हो गया n square plus two into n into one plus आपका बी स्क्वायर क्या है वन स्क्वायर। मतलब मैं इसको क्या लिख सकता हूं, n square plus two into n into one plus आपका वन का स्क्वायर। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं अब, एन प्लस वन का ये होल स्क्वायर है। जब मैं वन टू वन को बेस एन कुछ भी हो अगर मैं उसको इस तरीके से कन्वर्ट कर सकता हूं तो मैं अब इसका परफेक्ट स्क्वायर निकाल, मतलब this is my perfect square number, मैं इसका स्क्वायर रूट निकाल सकता हूं क्योंकि मैंने इसको स्क्वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है। आप कोई भी बेस ले लीजिए, कोई भी बेस लेंगे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, इसकी जो वैल्यू है वो आपको एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर ही मिलेगी। फॉर एन एग्जाम्पल आप ध्यान से देखिएगा कि मैंने बोला कि 121 जो है अगर इसकी बेस 4 है, अगर इसकी बेस 4 है तो ये this is my 1 into four square plus, मैं डेसिमल में कन्वर्ट कर रहा हूं, plus two into yes four plus one into four की पावर 0। 4 का स्क्वायर 16 होता है, ये हो गया 16, ये हो गया 8, ये हो गया 1, 16 और 8 24 प्लस 1 25। आप ध्यान से देखिए आपको क्या मिल गया, बेस 4 में आपको 25 मिल गया और 25 is a perfect square number. आप n की वैल्यू बेस कुछ भी ले लीजिए आपको 121 एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर ही मिलेगा, क्योंकि हमने यहां पर प्रूफ करके दिखा दिया है कि ये क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। सो यहां पर अगर आपको कॉन्सेप्ट पता हो कि कैसे हम बेस से इन डिजिट की प्लेस वैल्यू निकालते हैं तो वो हमने यहां पर निकाल दिया, इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर दिया और डेसिमल में इसकी जो वैल्यू है वो एक स्क्वायर के फॉर्म में आ रही है। That means मैं यहां पर स्क्वायर रूट निकाल सकता हूं और स्क्वायर रूट निकाल सकता हूं तो हम बोलेंगे कि ये जो है परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपने देखा कि कितनी आसानी से हमने इसको जो है सॉल्व कर लिया है। अगेन आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है मल्टीप्लाई 134 बेस 5 एंड 220 बेस 5। सो देखिए मल्टीप्लिकेशन में क्योंकि जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो नंबर थोड़ा बड़ा आ जाता है, तो साइकिल जब क्रॉस होती है तो थोड़ा सा अगर आप सेम बेस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो थोड़ा सा टफ हो जाता है टास्क। तो ज्यादा आसान तरीका क्या है, ज्यादा आसान तरीका मैंने ये एनालाइज किया है कि आप सीधा 134 बेस 5 को काई में कन्वर्ट कर दीजिए, डेसिमल नंबर में कन्वर्ट कर दीजिए। For an example this is my 0, this is my 1, this is my 2। So क्या हो जाएगा, 1 into five square plus three into five की power 1 plus four into five की पावर 0। सो ये कितना हो गया, ये हो गया 25, ये कितना हो गया 15 और ये कितना हो गया आपका 4, ये हो जाएगा आपका 44। आपको पहला नंबर 44 मिल गया बेस 10 में। नेक्स्ट 220 है, ये भी बेस फाइव में दिया हुआ है, इसको कन्वर्ट करेंगे, this is my zero, this is my one, this is my two. So two into five square plus two into five की power one plus zero into five की पावर जीरो। ध्यान से देखिएगा, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी प्लस फाइव टू ज़ा टेन प्लस ये हो गया आपका जीरो। आपको क्या नंबर दे देगा, आपको ये नंबर दे देगा सिक्स जीरो सिक्सटी। अब आपको क्या करना है, आपको 44 और 60 को मल्टीप्लाई करना है। तो आप 44 को 60 से मल्टीप्लाई जब करेंगे तो ये हो जाएगा 24 कैरी ओवर 2, 24 प्लस 2, 2640। ये आपका मल्टीप्लीकेशन में नंबर आ गया और ये कैसा है, ये आपका बेस 10 में है। अगर इसका आंसर ऑप्शन में आपको बेस 5 में गिवन है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस 2640 को बेस 5 में कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे कन्वर्ट करते हैं हम लोग, हम इसको 5 से डिवाइड कर देते हैं। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, वन फोर्टीन हो गया, फाइव टू ज़ा टेन हो गया, फोर फोर्टी हो गया, फाइव एट ज़ा आपका 40 हो गया, रिमाइंडर इज 0। 5 से डिवाइड किया, फाइव वन ज़ा फाइव, जीरो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, रिमाइंडर हो गया 3। फिर 5 से डिवाइड किया, फाइव टू ज़ा टेन और ये वन ज़ा हो गया, रिमाइंडर हो गया आपका कितना, 0, क्योंकि आप देख सकते हैं 105 कंप्लीटली डिवाइड हो गया है। फिर 5 से किया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, रिमाइंडर इज 1। आप देख सकते हैं आपको क्या नंबर मिल गया, 41030। सो आपका आंसर मिला है 41030, लेकिन बेस 5 में, और बेस 10 में आपके पास नंबर था 2640। आप समझ पा रहे होंगे कि मल्टीप्लिकेशन में हमने सिंपली क्या किया, कन्वर्जन किया डेसिमल में और उसके बाद मल्टीप्लाई कर दिया और उसके बाद हमने उसको वापस से कन्वर्ट कर दिया बेस 5 में। अब होता क्या है कि मान लीजिए फॉर एन एग्जांपल कि मैं 34 को अगर 22 से मल्टीप्लाई करता हूं, सो टू फोर ज़ा एट होता है। अब क्योंकि ये बेस 5 है, सो बेस 5 में आपने देखा होगा कि जैसे हम अपना डेसिमल में करते हैं कि सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो आप क्या करते हैं कि 4 यहाँ लिख देते हैं, 2 कैरी ओवर हो जाता है। मतलब जो बेस है उसका मल्टीप्ल, मल्टीपल जो होता है प्लेस वैल्यू के हिसाब से आप उसको भेज देते हैं उधर, ठीक है। जैसे 24 है तो 24 की वैल्यू क्या होती है, two into ten plus four into one. So जो इंटू वन है मतलब जो इस प्लेस पर होता है उसको आप लिख देते हो, और ये जो 10 से मतलब सेकंड वाली प्लेस वैल्यू से जो मल्टीप्लाइड होता है उसको आप पहुंचा देते हो अगली जगह पे। सो सेम चीज अगर ये मैं फोर इंटू टू करता हूं और 8 आता है तो मुझे क्या पता है कि भैया अगर यहाँ बेस 5 है तो 5 प्लस 3 आपका 8 होता है, ठीक है। तो 5 प्लस 3 अगर 8 होता है तो मुझे इस 8 को कैसे कन्वर्ट करना पड़ेगा कि 1 into five plus three into one. So यहां पर मुझे 3 मिल जाएगा और बेस किधर चला जाएगा, बेस चला जाएगा उस तरफ। और आप देख सकते हैं यहां पर देखिए 3 आ रहा है। तो इस तरीके से करना पड़ता है, साइकिल इधर उधर पहुंचानी पड़ती है, लेकिन वो बहुत टफ टास्क है। मैं नहीं चाहता हूं कि आप कंफ्यूज हो अननेसेसरली, बस एडिशन और सब्ट्रैक्शन तक आप ही वहीं तक याद रखिए। लेकिन आपको अगर मल्टीप्लिकेशन या ये सारी चीजें करनी है तो आप डायरेक्टली कन्वर्ट करिए डेसिमल में और डेसिमल से वापस जो है बेस 5 पर कन्वर्ट कर दीजिए। ये सबसे आसान तरीका होता है।
अगेन आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही अच्छा आपका यहाँ पर आ, मतलब सॉल्यूशन है इस क्वेश्चन का कि आपने सिंपली डेसिमल में कन्वर्ट किया और उसके बाद जो है आपने इसको बेस वापस से फाइव में कन्वर्ट कर दिया है। नेक्स्ट है subtract two three six four four from four one zero six six. So four one zero six six से आपको क्या करना है, टू थ्री सिक्स फोर फोर को सब्ट्रैक्ट करना है। ध्यान से देखिए, सिक्स में से फोर गया टू, सिक्स में से फोर गया टू, लेकिन जीरो में से सिक्स नहीं जाता है। सो, अब मेरा काम क्या है, मैं यहां से कैरी ओवर लूंगा। जितना बेस होता है उतना ही कैरी जाता है, तो ये हो गया जीरो और इधर आ गया कैरी ओवर सेवन। सेवन में से सिक्स गया तो बचा कितना, वन। जीरो में से थ्री नहीं जाएगा तो फिर से मैं कैरी ओवर ले लूंगा, यहां से मैंने बचा थ्री और सेवन जो है उधर चला जाएगा, तो जीरो में सेवन ऐड किया तो कितना हो जाएगा, यहां पर बचेगा अब सेवन। ठीक है, ये हो गया सेवन। सेवन में से थ्री गया तो बचेगा फोर और थ्री में से टू गया तो वन। आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया है और आपको आंसर मिल गया वन फोर वन टू टू और बेस क्या रहेगा, बेस आपका रहेगा सेवन। सो क्योंकि हमने बाइनरी में सीख लिया था कि जितनी बेस होती है वही बेस क्या होती है, हम उधार लेते हैं, हम कैरी लेते हैं पिछले वाली डिजिट से। तो यहां पर बेस सेवन है तो हमने क्या किया, हमने सेवन कैरी लिया, मतलब जितना बेस होता है हम उतना जो है उधार पिछले वाले नंबर से लेते हैं। ठीक है, सो बहुत ही आसान क्वेश्चन था और बहुत ही आसानी से हमने इसको सॉल्व कर लिया है। तो चलिए मैं आप लोगों को वापस से ये बताना चाह रहा हूं कि मैंने number system पूरा कंप्लीट कर लिया है, आपने क्वेश्चन सॉल्व किए, हमने यहां पर जो है उसका सोल्यूशन वीडियो भी कंप्लीटली देख लिया है। नंबर जो सिस्टम है उसमें आपने लॉजिक देखे होंगे कि हमने जो भी लॉजिक डेवलप किए दूसरे बेस सिस्टम के लिए वो कहीं ना कहीं डेसिमल, क्योंकि हम रेगुलरली यूज जो करते हैं वो डेसिमल number system यूज करते हैं, तो हमने वहां से चीजों को समझा कि हम एग्जैक्टली जब कैरी ओवर ले जाते हैं या कैरी लेते हैं या जब हम मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो हम कैसे चीजों को जो है हम इधर से उधर लेके जाते हैं, और वो किस पर डिपेंड करता है, वो बेस पर डिपेंड करता है। तो हमने क्या किया, दूसरे वाले जो number system है वहां पर जब सब्ट्रैक्शन और एडिशन करना था तो वहां पर भी हमने सेम लॉजिक को लगाते हुए बेस पर ध्यान देते हुए हमने कैरी ओवर क्या लेना है, कैरी क्या पहुंचाना है, ये सारी चीजें हमने वहां पर सीख ली। ठीक है, तो इस चैप्टर में बस इतना ही है। और मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूं कि Magnet Brains जो है वो आपको book wise, course wise, subject wise जो है बहुत ही सीक्वेंस वे में, बहुत ही सही तरीके से फुल डिटेल के साथ जो है आपके वीडियोस Magnet Brains की वेबसाइट पर और ऐप पर आपको देखने को मिलेगी। और आप जो है यहां पर क्लिक करके आप जैसे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज पर क्लिक करेंगे आपको अलग-अलग यहां पर कोर्सेज दिखेंगे, CBSE English medium, NTSE, olympiad and state boards के हिंदी मीडियम जो है, सीबीएसई और स्टेट बोर्ड जो हिंदी मीडियम है उसकी आपको यहां पर प्लेलिस्ट देखने को मिलेगी। आप जैसे ही क्लिक करेंगे, for an example maths olympiad पर आप क्लिक करते हैं तो आपको यहां पर एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें फुल कोर्स लिखा होगा, यहां पूरी प्लेलिस्ट होगी विद डिटेल, और जैसे ही आप किसी वीडियो पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा वीडियो यहां पर देखने को मिलेगा। यहां से आप प्ले कर सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो पर जा सकते हैं और आप जो है पूरी की पूरी प्लेलिस्ट एक साथ लाइन से देख सकते हैं।
आप लोगों को इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि Magnet Brains ने हिंदी मीडियम का चैनल भी स्टार्ट कर दिया है, तो आप लोग अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को ये इंफॉर्मेशन जरूर दें कि Magnet Brains पर हिंदी मीडियम का चैनल स्टार्ट हो गया है और हिंदी मीडियम के यहां पर वीडियो 100% फ्री अवेलेबल है। बेस्ट कंटेंट बेस्ट फैकल्टी के द्वारा, आप तो ये जानते ही हैं। तो चलिए आप लोग जरूर इसको जो है आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव को बताइएगा जरूर, क्योंकि उन लोगों को बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी इससे। डेली वीडियो शेड्यूल फिर से मैं बता दूं, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे 10 एम पर इंग्लिश ओलंपियाड, 1 पीएम पर Maths Olympiad, 4 पीएम पर साइंस ओलंपियाड और 7 पीएम पर आपका जीके ओलंपियाड जो है इसका वीडियो डलता है। तो आप लोगों को मैं बार बार बोलूंगा, जब भी आप वीडियो देखें, जब भी आप अपना थ्योरी का वीडियो देखें, उसके डिस्क्रिप्शन लिंक पे जरूर जाएं। वहां पर आपको हमेशा DPQ की एक लिंक मिलेगी। DPQ पर आप क्लिक करिए, आपके पास पीडीएफ आएगी, वहां से क्वेश्चन सॉल्व करिए और उसके बाद मैं जो हूं उस DPQ का सॉल्यूशन वीडियो भी डालता हूं। तो फिर उसके बाद आप सॉल्यूशन वीडियो देखिए, बिना सॉल्व करे सॉल्यूशन वीडियो देखेंगे तो कोई फायदा आपको नहीं मिलेगा। तो सॉल्व करिए, then video देखिए, आपका जो चैप्टर की प्रिपरेशन है वो कंप्लीट हो जाती है। तो Magnet Brains आपको 100% फ्री कोर्स देता है, मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूं। तो मैं चाहता हूं कि हम लोग जब इतनी मेहनत आप लोग लिए कर रहे हैं तो आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव से शेयर जरूर करें। Thank you very much.